एक रुपये में पच्चीस वस्तु बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट का लाभ होता है। तो एक रुपये में उससे कितनी वस्तुएँ खरीदी? देखो, अगर एक रुपये में पच्चीस वस्तु बेच रहा है तो उसे बीस परसेंट का लाभ हो रहा है। यानी कहने का मतलब ये हुआ भाई कि मान लो मान लो कि पच्चीस बीस परसेंट का प्रॉफिट यानी कि बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे पाँच, यानी पाँच के सामान को छः में बेच रहा है, ठीक है, पाँच के सामान को छः में बेच रहा है तो उसे कितना का बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। तो मैं सिर्फ आपसे ये बोलना चाहता हूँ कि इस केस में होता क्या है कि जो पच्चीस जो वैल्यू होती है ना, ये यहाँ पर जो हम अगर आप बोलोगे इसको सी पी बोलोगे, इसको एस पी बोलोगे, इन द इन केस सिनेरियो, ठीक है, लेकिन ये एक रुपये की वस्तु है। अगर मैं ये मान लूँ कि एक रुपये की वस्तु पच्चीस रुपये में बेचना सही, पच्चीस वस्तुओं का क्रय मूल्य पच्चीस रुपये है, अगर मैं ऐसा मान लूँ कि ए, एक वस्तु का क्रय मूल्य एक रुपये है तो पच्चीस वस्तु का पच्चीस रुपये है, तो पच्चीस पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पच्चीस यहाँ से पाँच गुना तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, हाँ पाँच गुना इसकी यानी कि तीस हो जाएगी। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि जब जो आप इसको सी पी समझोगे तो सी पी नहीं समझना है, दोनों ही चीज़ को एस पी ही समझना है, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि बीस परसेंट का लाभ कब कमाएगा, जब पाँच की वस्तु छः में बेचेगा। लेकिन यहाँ पर होता है क्या है कि चीज़ें रिवर्स में चलती है। एक रुपये में पच्चीस वस्तु बेच रहा है, कब बेचेगा भाई, पाँच रुपये की वस्तु अगर पच्चीस में बेच रहा है यानी कि इसका पाँच गुना है, तो छः की वस्तु कितना, इस छः का पाँच गुना करेंगे तीस, यानी कि वस्तु को अगर वो तीस रुपये में खरीदेगा, ठीक है, एक वस्तु उसने एक रुपये में तीस वस्तु खरीदेगा और एक रुपये में पच्चीस वस्तु बेचेगा तो उसे कितने का लाभ होगा, बीस परसेंट का। बात को समझिएगा यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों ही केस में आपको ये समझना है। ऐसे तो आप समझोगे कि भाई पाँच से छः जा रहा है, छः के वैल्यू पच्चीस है तो पाँच के वैल्यू यहाँ से निकालोगे, ऐसा नहीं है, वो भी ऑप्शन में दिया रहता है, फिलहाल यहाँ पर वो ऑप्शन में नहीं है। पर इस केस में क्या होगा, गलत आप दे, गलत आंसर दे दोगे। यहाँ पर वस्तु बोल रहा है कि उसने एक रुपये में कितनी वस्तु खरीदी होगी, ठीक है, एक रुपये में अगर वो तीस वस्तु खरीदेगा, यहाँ से ध्यान समझिए कि एक रुपये में तीस वस्तु खरीदेगा और एक रुपये में पच्चीस वस्तु के बेचेगा तो उसे कितना का लाभ होगा, बीस का लाभ होगा ना। आप यहाँ से निकाल सकते हो, पाँच बटे में पच्चीस गुना सौ, बीस का लाभ होगा। तो ध्यान आपको ये रखना है ना भाई कि पाँच से जब छः में जाओगे, यानी कि इसको आप ऐसे मैं सी पी यहाँ से लिख देता हूँ, हालांकि लिखना नहीं चाहिए, मैं सी पी यहाँ से लिख देता हूँ और इसको एस पी बोलता हूँ। तो पाँच की वैल्यू आपको ये हमेशा एस पी वाली वैल्यू लानी है, यानी पाँच की वैल्यू पच्चीस तो छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीस, ठीक है भाई।